Hello friends, welcome to Shivakshi Creations. आज हम सात साल की बच्ची के लिए हाई लो टॉप बनाने वाले हैं। इसे आप जैगिंग के साथ, जींस के साथ, किसी के भी साथ बच्चे को पहना सकते हैं। तो इसके लिए हमने पौने दो मीटर कपड़ा ले लिया है और ये इसकी मेजरमेंट है। ये देखिए फ्रेंड्स, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस पर जाकर हमारे वीडियोस को लाइक कर दें। आइए कपड़े को डबल फोल्ड कर लेते हैं सबसे पहले। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हम सबसे पहले चोली कट करेंगे। इसके लिए हमने कपड़े को डबल फोल्ड कर लिया है। तो हम बैक पार्ट निकालने वाले हैं पहले। तो इसकी लेंथ रखनी है हमें ट्वेल्व इंच, तो ट्वेल्व इंच पर मार्किंग कर लेंगे हम और एक सीधी लाइन बना लेंगे। शोल्डर लेने हैं यहाँ से हमें पौने छः इंच, क्योंकि साढ़े ग्यारह इंच शोल्डर है हमारे, तो पौने छः इंच लेने हैं हमें। कॉलर वाला बना रहे हैं तो फुल शोल्डर लेने हैं हमें यहाँ पर। आर्म होल लेंगे छः इंच, सीधी लाइन खींच देंगे आर्म होल के लिए इस तरह से। यहाँ से भी पौने छः इंच लेंगे। ये हम बैक पार्ट कट कर रहे हैं पहले। यहाँ से चेस्ट का फोर्थ पार्ट या साढ़े छः इंच, आधे इंच की लूजिंग डालेंगे तो सात इंच पर मार्किंग करेंगे और एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए रखेंगे तो यहाँ आठ इंच पर मार्किंग करेंगे हम। यहाँ से गुलाई दे देंगे। गले के लिए सवा दो इंच पर मार्किंग करेंगे। स्टैंड कॉलर लगाने वाले हैं हम यहाँ। और यहाँ से चौथाई इंच डाउन कर देंगे। एक इंच का गला कट करेंगे बैक साइड में हम, यहाँ गुलाई दे देंगे। कमर है हमारी चौबीस इंच, तो उसका फोर्थ पार्ट होगा छः इंच, आधे इंच की लूजिंग डालेंगे साढ़े छः इंच और एक इंच यहाँ पर मार्जिन के लिए लेंगे, यानी सात इंच पर मार्किंग कर देंगे। अब इन्हें मिला देंगे। अगर आप ज़्यादा लूज रखना चाहते हैं तो यहाँ ज़्यादा मार्जिन दे सकते हैं। ये हमारे बैक पार्ट की मार्किंग हो गई है, इसे कट कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमारा बैक पार्ट कट हो गया है। अब हम इसे डबल फोल्ड करके ये बचा हुआ कपड़ा है इसके ऊपर रखेंगे इस तरह से। और यहाँ पर हमें सवा से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखना है, क्योंकि यहाँ पर हम इन पट्टियों को फोल्ड करेंगे बटन और काज बनाने के लिए।
ये देखिए, हम मार्किंग कर लेंगे। देखिए, इसे इस तरह से कट करेंगे हम तिरछा। ये देखिए, ये हमने यहाँ तक तो सेम मार्किंग कर ली है। अब इसके बाद जो ये फ्रंट के आर्म होल हैं, इन पर हम आधा इंच अंदर से गोलाई देंगे इस तरह से। तो ये यहाँ से कट करने हैं हमें। यहाँ गले के लिए निशान लगा देंगे, इससे इसे मिलाकर रखते हुए। ये देखिए, यहाँ पर आ रहा है ये गला हमारा। तो यहाँ पर तीन इंच के गले की गहराई दे देंगे। यहाँ से यहाँ इस तरह से सवा दो इंच हो गया ये, यहाँ से भी सवा दो इंच ले लेंगे। एक बॉक्स बनाते हुए और यहाँ हल्की गुलाई दे देंगे। हमें यहाँ कॉलर लगानी है, ज़्यादा गहराई में नहीं देनी है गुलाई हमें, ये हम हल्की सी गुलाई में देंगे इस तरह से। ये देखिए, ये देखिए, ये हमारा फ्रंट पार्ट भी कट हो गया है, ये हमारा बैक पार्ट हो गया। अब हम घेरे की और स्लीव्स की कटिंग करेंगे। स्लीव्स के लिए हमने फोर फोल्ड कपड़ा कर लिया है। अब यहाँ से स्लीव्स की लेंथ लेंगे, तो स्लीव्स है हमारी तेरह इंच, तो इसमें चौदह इंच की मार्किंग करेंगे। एक इंच हम नीचे और ऊपर फोल्डिंग के लिए ले लेंगे, नीचे फोल्ड करना है और आधा इंच हमारा ऊपर चला जाएगा। अब यहाँ से ढाई इंच की कैप हाइट लेंगे, साढ़े छः इंच आर्म होल के लिए, और यहाँ गुलाई दे देंगे, यहाँ फ्रंट की शेप दे देंगे। अब अगर हम यहाँ मोहरी बनाएं, जब तो हम चार इंच की मोहरी यानी आठ इंच मोहरी हमारी, तो चार इंच नाप लेंगे। लेकिन हम यहाँ थोड़ी डिजाइनर स्लीव्स बनाने वाले हैं इसकी, तो इस तरह से हम इसे पहले मिलाएंगे यहाँ से यहाँ तक, हम इसे तिरछे में मिलाएंगे ऐसे, और यहाँ से चार इंच पर हम इस तरह से एक सीधी लाइन खींचेंगे, यहाँ पर हम लास्टिक लगाएँगे, जिससे गैदरिंग बन जाएँगी हमारी। तो ये मार्किंग हो गई है, यहाँ से मार्जिन ले लेंगे हम हमारा, इन्हें कट कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमारी स्लीव्स कट हो गई हैं। अब हम इन पर यहाँ पर इलास्टिक लगाएँगे तो इलास्टिक लगाने के बाद इस तरह से इसमें गैदरिंग आ जाएँगी। तो इस तरह से ये रफल की तरह हो जाएँगी हमारी स्लीव्स। अब इसमें फ्रंट की शेप को भी कट कर देते हैं। ये देखिए, ये हमारी दोनों स्लीव्स कट गई हैं। अब हम घेरे की कटिंग करेंगे तो इसके लिए कपड़े को फोर फोल्ड करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बचा हुआ कपड़ा है हमारा, हमने इसे इस तरह से डबल फोल्ड किया है, फिर एक और बार इस तरह से फोल्ड किया है। अब ये फोर फोल्ड हो गया है हमारा कपड़ा। अब हमें एक सर्किल कट करना है इसमें से। तो देखिए, जितना भी हमारा सर्किल निकल रहा है, पहले हम इसे कट कर लेंगे। ये हमारा सत्रह इंच, तो हम सत्रह सत्रह इंच का सर्किल कट कर लेंगे। इसमें सत्रह इंच कॉर्नर से निशान लगाएँगे। ये देखिए, यहाँ से पकड़ेंगे इस तरह से और सत्रह सत्रह इंच पर मार्किंग करते जाएँगे इस तरह से। ये देखिए, इन मार्किंगों को मिला देंगे। ये मार्किंग हमने यहाँ मिला दी है। ये सर्किल ड्रॉ हो गया है हमारा। अब इस सर्किल को पहले हम कट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा सर्किल कट हो गया है। अब हम इसमें हाई लो की डिज़ाइन बनाएँगे। तो ये सर्किल है, इसे इस तरह से ऊंचा नीचा रख देंगे हम। इसे सात से आठ इंच, या आप जितना भी हाई लो करना चाहें, जैसे आपको ज़्यादा डिफरेंस रखना है तो आप ज़्यादा कर दें, अगर आपको कम डिफरेंस चाहिए तो आप कम कर दें इसे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर पिंस अटैच कर दिए हैं जिससे कपड़ा हमारा इधर उधर नहीं जाएगा। अब भी हमने फोर फोल्ड में कर लिया है। अब यहाँ से हम हमारी वेस्ट मार्क करेंगे। कमर है हमारी चौबीस इंच, तो हमें यहाँ से छः इंच मार्किंग करनी है, यानी ये वाली चीज़ है, ये हमारी छः आनी चाहिए, लेकिन ये औरेबिक में कटता है तो ये फैल जाता है कपड़ा, तो हम यहाँ साढ़े पाँच इंच रखेंगे। तो यहाँ से नाप के देख लेते हैं हम कि कहाँ पर आ रहा है हमारा, ये आ रहा है हमारा पाँच इंच, यहाँ पर, यहाँ पर। अब यहाँ से ये देखिए, ये पौने चार इंच है, तो पौने चार चार इंच पर हम यहाँ मार्किंग कर देंगे।
इस तरह से, जैसे हम अम्ब्रेला के लिए करते हैं। अब हम इसे नाप लेते हैं कि ये कितना आ रहा है। ये देखिए, ये हमारा छः इंच हो गया, छः चौका चौबीस। तो ये फैल जाएगा तो हम इसकी आधे इंच ऊपर से कटिंग करेंगे, यहाँ से। इसे थोड़ा सा ऊंचा कर देते हैं। ये देखिए, ये हम यहाँ से कटिंग कर देंगे इसकी। यहाँ से हम वेस्ट को कट कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमारी वेस्ट कट हो गई। अब पिंस को खोल देते हैं। अब इसमें से ये देखिए, हम दो तरह के पैटर्न्स बना सकते हैं। एक पैटर्न तो हम बनाते हैं इस तरह साइड में जो लटकन निकलती है हमारी, एक तरफ ट्रेल कट जाता है। एक तो आप इस तरह का बना सकते हो, ये देखिए साइड में इस तरह से ट्रेल कट में जाता है ये, ऐसे। ये देखिए इस तरह से। एक तो ये वाला लुक मिलता है हमें इसमें, ये साइड में आ जाएगा और ये दूसरी तरफ आ जाएगा। और एक हम इसे इस तरह से बना सकते हैं, ये देखिए हाई लो टॉप का लुक मिलेगा ये। तो मैं इसे साइड वाला बना रही हूँ, साइड में मैं हाई लो रखूँगी इसे इस तरह से। तो ये हमारी कंप्लीट कटिंग हो गई है। कॉलर की हम पहले गले को तैयार करेंगे, उसके बाद हम कॉलर की कटिंग करेंगे। ये देखिए अब इसकी stitching स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट तैयार करेंगे। तो इसके लिए हम इस तरह से इस पट्टी को फोल्ड कर लेंगे एक इंच। ये देखिए इस तरह से इस पर सिलाई लगा लेंगे। इसी तरह से दूसरी पट्टी को भी तैयार कर लेते हैं। ये देखिए ये दोनों तरफ की पट्टी तैयार हो गई है। अब इन्हें इस तरह से रख देंगे और एक पिन लगा देंगे इनमें। पीछे हम इनमें इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। अब ये हमारा फ्रंट पार्ट रेडी हो गया। इसके ऊपर हम हमारे बैक पार्ट को रखेंगे और शोल्डर्स जॉइंट कर लेंगे। ये देखिए यहाँ से शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। ये शोल्डर जॉइंट हो गए हैं चोली के। अब हम इन्हें इस तरह से पकड़ेंगे और कॉलर का नाप लेंगे कि कॉलर हमारी कितनी आ रही है। सेंटर में से इस तरह नौच लगा दिया है यहाँ। अब नापेंगे कि हमारी कॉलर कितनी आ रही है। खींचना नहीं है हमें, बहुत आसानी से नापना है।
सवा सात इंच की कॉलर आ रही है हमारी। तो सवा सात और सवा सात, साढ़े चौदह साढ़े चौदह इंच की कॉलर कट करेंगे हम यहाँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने डबल में सवा सात इंच की कॉलर कट कर ली है। इसकी चौड़ाई हमने पौन इंच के लगभग रखी है, पौन इंच से एक पॉइंट ज़्यादा। देख सकते हैं आप, एक इंच से कम है ये कॉलर हमारी। अब इसे खोल लेंगे इस तरह से। ये पेस्टिंग वाली बुकरम है, तो हम इस तरह से इसे यहाँ पर जॉइंट कर लेंगे, प्रेस कर लेंगे हम इस पर, इस तरह से चिपका लेंगे। कपड़े को डबल फोल्ड कर लीजिए अगर चौड़ा है कपड़ा। ये देखिए काफ़ी कपड़ा है इसमें, तो हम इस तरह से इसे डबल फोल्ड कर लेते हैं और इस पर आयरन कर देंगे। ये देखिए इस तरह से ये हमारी बुकरम प्रेस से चिपक जाएगी। चिपक गई है। अब इसे कट कर लेते हैं। अब हमने प्रेस से इधर फोल्ड कर लिया है जो कपड़ा था बुकरम के ऊपर, इसे यहाँ पर एक एक पैर की सिलाई लगा लेंगे। इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ से यहाँ तक एक एक पैर की दूरी पर सिलाई लगा लाएँगे हम। इस तरह से कॉलर को तैयार कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने कॉलर तैयार कर लिया है। अभी हमने जो सिलाई लगाई थी ये हमारा सीधा पार्ट है, ये सीधी तरफ जाएगा। अभी हमने चोली को उल्टा करके रखा हुआ है। अब यहाँ से इस तरह से हम इसको कॉलर को अटैच करते जाएंगे इस पार्ट में। कॉलर को हमने नाप लिया है, कॉलर हमारी बिल्कुल बराबर है। अब इस तरह से एक पैर की दूरी पर सिलाई लगाते जाएंगे यहाँ से। ये देखिए इस तरह से हमने कॉलर को रखा है। हमें कॉलर को या कपड़े को कुछ को भी खींचना नहीं है, हल्के हाथ से हमें ये कॉलर लगानी है, दोनों पार्टों को बिल्कुल ढीला छोड़ते हुए। ये देखिए यहाँ कॉलर को नापेंगे, ये जो हमारी सिलाई है इतना इसे इस तरह से पकड़ लेंगे और ये देखिए बिल्कुल हमारी कॉलर बराबर आ रही है। इस तरह से सिलाई लगाकर इसे निकाल लेंगे। अब हमें इस तरह से कॉलर को यहाँ पलटना है। ये देखिए यहाँ हम शोल्डर पर से सिलाई स्टार्ट करेंगे और इस तरह से कॉलर पर पूरी पर सिलाई लगाते हुए लाएँगे। ये देखिए, ये हमने शोल्डर से रख लिया है कॉलर को। अब ये जितना भी मार्जिन है इसे सबको अंदर की तरफ़ ढकेल देंगे। ये देखिए, इस तरह से, इस तरह से घुमा लाएँगे इसे हमने, जो गुलाई दी हुई है कॉलर में इसे। इस मार्जिन को भी इसमें अंदर दे देंगे इस तरह से। धागों को यहाँ से काट देंगे जो एक्स्ट्रा धागे हैं। यहाँ पक्का कर देंगे इस सिलाई को। ये देखिए, हमारी कॉलर लग के कंप्लीट हो गई है। ये देखिए, इस तरह से हमारी ये कॉलर आ गई है। यहाँ पर ये बंद रखने वाले हैं हम कॉलर को इस तरह से। अब हम यहाँ स्लीव्स की फिनिशिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए, स्लीव्स के लिए सबसे पहले हमें मोहरी को फोल्ड करना है। इस तरह से एक बार फोल्ड करेंगे, फिर डबल फोल्ड करेंगे। इस तरह से दोनों मोहरियों पर सिलाई लगा लेते हैं। स्लीव्स को हमने डबल फोल्ड करके तैयार कर लिया है, नीचे से मोहरी तैयार कर ली है। अब हम यहाँ पर रफल डालेंगे इलास्टिक वाली। तो इसके लिए हमारी मोहरी थी आठ इंच, तो हमने एक इंच लूज रखा है, जिससे रफल की गैदरिंग भी अच्छी आएगी। तो इसे आठ से नौ इंच के बीच में हमने ये इलास्टिक कट कर लिया है। अब इसे इस तरह से खींचते हुए इस कपड़े पर अटैच कर देंगे। ये देखिए इस तरह से यहाँ से एक इंच जो मार्जिन का है इसे छोड़ देंगे हम। अब इस इलास्टिक को इस तरह से पकड़ेंगे खींचते हुए और इसे यहाँ तक अटैच कर देंगे।
ये देखिए, ये कितनी सुंदर हमारी स्लीव बनकर तैयार हुई है। इसी तरह से हम दूसरी आस्तीन पर भी नीचे से तीन इंच पर मार्किंग किया है, जैसे हमने पहली वाली स्लीव पर किया है, और इस पर भी इसी तरह से लास्टिक लगा लेते हैं। ये देखिए, ये हमारी दोनों स्लीव्स तैयार हो गई हैं। अब हम इन्हें चोली पर अटैच करते हैं। तो इसमें हमें देखना है कि छटाई लगाई थी हमने फ्रंट के लिए। ये देखिए, ये हमारा फ्रंट पार्ट है स्लीव का, यहाँ पर लिखा हुआ है हमने, और ये हमारा चोली का फ्रंट पार्ट है। तो इसे सेंटर से, जो सेंटर का कट है हमारा, यहाँ से, और इस तरह से नापेंगे। ये देखिए, ये बराबर है दोनों। तो इस स्लीव को इसमें अटैच कर लेते हैं। बैक पार्ट हमारा थोड़ा सा बड़ा आ रहा है क्योंकि फ्रंट में छटाई रहती है तो वो पार्ट थोड़ा सा बढ़ जाता है। ये देखिए, इसी तरह से हम दोनों स्लीव्स को लगाकर तैयार कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये स्लीव्स अटैच हो गई हैं दोनों तरफ की और हमने यहाँ पर ओवरलॉक भी कर दिया है। अब हम चोली में फिटिंग का निशान लगाएंगे। ये देखिए, हमने एक एक इंच मार्जिन छोड़ा था यहाँ, तो इस तरह से एक एक इंच पर हम पूरे पर सिलाई लगा देंगे। इस तरह से दोनों तरफ से हम इसी तरह फिटिंग की सिलाई लगा देंगे एक एक इंच पर। ये देखिए, ये हमारी सिलाई भी लग गई है। अब ये चोली हमारी बिल्कुल कंप्लीट हो गई है।
ये देखिए, ये हमारी चोली बन गई है। हम इसे ओवरलैप कॉलर वाली बनाई है हमने, इस तरह से इसे ओवरलैप कर देंगे इसके ऊपर। यहाँ पर हमारे बटन्स आ जाएँगे और यहाँ नीचे अब हमें हमारा घेरा अटैच करना है। तो ये देखिए, ये हमने इस तरह से हमारा घेरा रखा है। अब जैसा कि हमने पहले बताया, आपके पास दो चॉइस हैं। या तो आप साइड में इस तरह से ये लंबा वाला पार्ट है, ये साइड में रख सकते हैं या फिर आप बैक में रख सकते हैं। मैं यहाँ साइड में रख रही हूँ इसे और इसका सेंटर निकालते हुए ये देखिए। अब ये देखिए, मैंने इस तरह से अटैच करूँगी। ये वाला पार्ट है हमारा, ये छोटा वाला पार्ट है हमारा, जो हमने शॉर्ट रखा था, और उधर वाला पार्ट है वो हमारा लॉन्ग है, ये वाला पार्ट। तो ये जो साइड में है ये हमारी ट्रेल रहेगी और यहाँ से लो पार्ट रहेगा। तो मैं इसे इसी तरह से अटैच कर रही हूँ। ये देखिए, यहाँ पर इन दोनों को मैं जॉइंट कर लेती हूँ। इस तरह से रखेंगे इस घेरे को और इस तरह पकड़ते हुए दोनों पार्टों को इस पर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए, दोनों पार्ट ले लिए है हमने, ऊपर की चोली भी ले ली है और ये भी ले लिया है। अब इस तरह से इसमें राउंड में सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, घेरे को इसमें अटैच कर दिया है हमने। अब यहाँ पर जो हमारी पट्टी थी उस पर हमने बटन भी अटैच कर दिए हैं और नीचे यहाँ पर ये फोल्ड कर दिया है, डबल फोल्ड किया है ये हमने। आप चाहें तो हेमिंग कर सकते हैं यहाँ। इस तरह से हमारा ये टॉप बनकर तैयार हो गया है। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.